गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत करता हूं current GK with revision, myself Rakesh Kumar. आज है ट्वेंटी फोर्थ नवंबर। सबसे पहले बात करते हैं लास्ट वीडियो के रिवीजन की। सो फर्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने सिटमैक्स 2020 के सेकंड एडिशन में पार्टिसिपेट किया? So India, Thailand and Singapore ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया है। ये इसका सेकंड एडिशन है और जो अपना अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह का जो एरिया है वहाँ पर ये संस्करण आयोजन किया जा रहा है। फिर बात करते हैं इसी तरह से सिम्बैक्स 2020 के ट्वेंटी सेवन्थ एडिशन के अंदर इंडिया और सिंगापुर जो कंट्री है वो इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के, किस उत्तर पूर्व राज्य पुलिस स्टेशन को गुणवत्ता प्रबंध प्रणाली के लिए I S O nine thousand one two thousand fifteen का सर्टिफिकेशन अभी मिला है? सो नागालैंड का जो कोहिमा के अंदर नॉर्थ पुलिस स्टेशन है उसको ये सर्टिफिकेशन अभी मिला है। इससे पहले यदि अपने बात करते हैं nine thousand one two thousand fifteen का जो ये सर्टिफिकेशन है बेसिकली उड़ीसा की जो कैपिटल है भुवनेश्वर, उस सिटी को ये सर्टिफिकेट अभी मिला था। फिर बात करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ किसने रुपे कार्ड का सेकंड फेज स्टार्ट किया है। सो भूटान कंट्री के अंदर भूटान के जो प्राइम मिनिस्टर है लोटी शेरिंग, उनके द्वारा प्रधानमंत्री मोदी के साथ मिलकर इसका सेकंड फेज स्टार्ट किया गया था। जो फर्स्ट फेज है वो बेसिकली टू अगस्त 2019 में स्टार्ट किया गया था। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, अभी हाल ही में कौन सा देश 2023 में जी ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन करेगा? सो इसका राइट आंसर होगा इंडिया 2023 में इसका आयोजन करेगा। और अभी जो 2020 के अंदर जो आयोजन हुआ था वो बेसिकली अपने सऊदी अरब के अंदर हुआ था। 2021 का इटली में होगा और 2022 का इंडोनेशिया के अंदर होगा। पहले 2022 का इंडिया के अंदर होने वाला था, लेकिन अभी इसमें चेंजेस किए गए हैं और अब 2022 का जो जी ट्वेंटी सम्मेलन है वो बेसिकली अपना इंडोनेशिया के अंदर होगा। फिर बात करते हैं महिला उद्यमियों के लिए मास्टर कार्ड और यूएसएआईडी की भागीदारी द्वारा कौन सी परियोजना स्टार्ट की गई है। सो प्रोजेक्ट किरण जो है बेसिकली यहाँ पे स्टार्ट किया गया है। इसके तहत जो भी वुमेन्स है उनकी जो आजीविका को बढ़ाने के लिए ये स्कीम बेसिकली स्टार्ट की गई है। फिर बात करते हैं विश्व मत्स्य दिवस ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को मनाया गया। फिर बात करते हैं हाल ही में आत्म आनंद Atmanirbhar agents new business digital app को किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया। सो एल आई सी जो है life insurance corporation private limited, इसके द्वारा ये बेसिकली स्टार्ट किया गया है। फिर बात करते हैं नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम के लिए किस देश को इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन का नोड मिला है। सो वर्ल्ड की फोर्थ कंट्री है इंडिया जिसको ये मिला है। इससे पहले अपने यूएसए, रशिया और चाइना के पास खुद का अपना नेविगेशन सिस्टम है। फिर ये थे लास्ट वीडियो के रिवीजन की बात। अब बात करते हैं आज के वीडियो के फर्स्ट क्वेश्चन की बात। फिर फर्स्ट क्वेश्चन, आदित्य विक्रम बिरला कला शिखर पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? सो जो हमारे बॉलीवुड एक्टर हैं नसीरुद्दीन शाह, इनको इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। फिर बाकी के जो ऑप्शंस हैं उनकी बात करते हैं, जैसे रस्किन बॉन्ड की बात करते हैं तो रस्किन बॉन्ड को भी Tata live life achievement award से सम्मानित किया गया है। बाकी के दोनों ऑप्शन नील चौधरी और इरावती कर्णिका जो है इनको आदित्य विक्रम बिरला जो कला किरण पुरस्कार है उससे सम्मानित किया गया है। ये जो आदित्य विक्रम बिरला पुरस्कार है इन इनको बेसिकली 1996 के अंदर पहली बार संगीत कला केंद्र के द्वारा प्रदान किए गए थे। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, किस राज्य को मत्स्य पशुपालन और डेयरी मंत्रालय के अनुसार 2019-20 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए पुरस्कार मिला है? सो इसका राइट आंसर होगा जो ओडिशा स्टेट है उसको ये प्राइज़ मिला है। और उनको ये जो प्राइज़ मिला है बेसिकली जो मेरीन लैंड होते हैं उसके लिए मिला है। जो मेरीन लैंड वो लैंड जो कि समुद्र तट के पास में प्रेजेंट होती है। फिर बात करते हैं इनलैंड की, इनलैंड के पास की भूमि की बात करते हैं तो जिसके आसपास कोई भी अपने पास वाटर प्रेजेंट नहीं है, जिसके चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ लैंड ही प्रेजेंट है, उसके लिए बेसिकली जो उत्तर प्रदेश है उसको ये प्राइज़ मिला है। और असम स्टेट को जो नॉर्थ ईस्ट है उसके अंदर बेस्ट परफॉर्मिंग के लिए बेसिकली ये अवार्ड मिला है। फिर अपने बात करते हैं नागालैंड के बारे में। सो नागालैंड की जो अभी पुलिस स्टेशन है उसको I S O nine thousand one का सर्टिफिकेशन मिला था। और इसी तरह से अपने जो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं उनके द्वारा यहाँ के लोकल व्यापारियों के लिए उनकी आजीविका को बढ़ाने के लिए येलो चेन नाम से एक स्कीम भी स्टार्ट यहाँ पे की गई है। फिर बात करते हैं अपने जो मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज़ है, डेयरी उत्पादन है और पशुपालन विभाग है, इन सब के जो मिनिस्टर है वो अभी गिरिराज सिंह जी हैं। फिर अपनों ने यहाँ पर बात की है उड़ीसा के बारे में। सो बात करते हैं उड़ीसा स्टेट के बारे में। यहाँ पर आपको इंडिया का मैप शो किया गया है और ये वाला जो पोर्शन आपको दिखाया गया है ये उड़ीसा का दिखाया गया है। उड़ीसा के साथ इंडिया के डिफरेंट स्टेट की बाउंड्री टच होती है, जैसे कि वेस्ट बंगाल की बात करते हैं, झारखंड की बात करते हैं, छत्तीसगढ़ की बात करते हैं और आंध्र प्रदेश की बात करते हैं। सो ये कुछ स्टेट्स है जिनकी बाउंड्री उड़ीसा के साथ में टच होती है। फिर बात करते हैं उड़ीसा के बारे में। सो यहाँ की जो कैपिटल है वो भुवनेश्वर है। यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी, गवर्नर यहाँ के गणेशी लाल है। फॉर्मेशन जो हुआ फर्स्ट अप्रैल 1936 को हुआ। जो यहाँ की जो हाईएस्ट पीक है वो देओमली नाम से है। और फेस्टिवल की बात करते हैं तो यहाँ पर जो रथ यात्रा है वो काफ़ी फेमस है। और डांसेस की बात करते हैं तो घुमुरा डांस हुआ, रुकमार नाचा डांस हुआ और चाहू डांस हुआ। ये जो डांसेस है काफ़ी फेमस डांस है और एग्ज़ाम में पूछे भी जाते हैं। फिर बात करते हैं यहाँ का जो टेंपल है वो कोणार्क सन टेंपल है जो कि गंग वंश के नरसिंह वर्मन के द्वारा बनाया गया था। और ये वाला जो पॉइंट है टेंपल और यहाँ के जो नेशनल पार्क है Simlipal national park and Bhitarkanika national park, ये जो दोनों पॉइंट है यहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं विधानसभा की 147 सीट्स, लोकसभा की 21 और राज्यसभा की 10 सीट यहाँ पर प्रेजेंट है। फिर बात करते हैं करंट न्यूज ऑफ उड़ीसा के बारे में। उड़ीसा सरकार के द्वारा अभी हाल ही में मछली से बने उत्पाद या फिर मछली को यहाँ के जो आंगनबाड़ी केंद्र है वहाँ की डाइट चार्ट में शामिल किया गया है और इस तरह का का ये कार्यक्रम या फिर आयोजन करने वाला भारत का पहला राज्य ये बना है। फिर जो रग्बी राष्ट्रीय टीम है उसको स्पॉन्सर करेगा 2023 तक ओडिशा और सुजल मिशन जो शुरू किया गया है वो यहाँ पर स्टार्ट किया गया। अमृत योजना में यहाँ ओडिशा पहले स्थान पर रहा है। मधु बाबू पेंशन स्कीम यहाँ पर स्टार्ट की गई है जिसके अंदर जो ट्रांसजेंडर व्यक्ति है उनको शामिल किया गया है। भूमिहीन किसानों के लिए बलराम योजना यहाँ पे स्टार्ट की गई है और यहाँ पे 500 साल पुराना मंदिर है जो कि अपनी महानदी है उड़ीसा के अंदर प्रेजेंट है उसके अंदर मिला है। और उड़ीसा का जो राज्य सॉन्ग है वंदे उत्कल उसको भी राज्य सॉन्ग का दर्जा मिला है और ये लक्ष्मीकांत महापात्रा के द्वारा लिखित है। इसी तरह से भारत का पहला जो सुनामी तैयार राज्य है उसका दर्जा भी उड़ीसा को मिला है और इसके साथ साथ मो विद्युत पोर्टल जो है वो भी यहाँ पर स्टार्ट की गई है। सो नेक्स्ट अपने बात करते हैं, यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप इसे लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जितना इसको आप शेयर कर सकते हैं इसको आप शेयर भी कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं current GK with revision, इसको आप सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बेल आइकन दिया उसको भी आप प्रेस कीजिए। जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे तो मेरे द्वारा दी गई हर इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। डब्ल्यू सी ओ एल की रिपोर्ट के अनुसार विश्व की जो सबसे महंगी सिटी है वो कौन सी है? सो, इसका राइट आंसर होगा जो हांगकांग सिटी है ये बेसिकली विश्व की सबसे महंगी सिटी के अंदर आई है। और अपने यदि डब्ल्यू सी एल की फुल फॉर्म की बात करते हैं तो world wide cost of living है इसकी फुल फॉर्म। और ये जो एक रिपोर्ट पीस पेश की गई है basically Economist Intelligence Unit E I U के द्वारा पेश की गई है, जिसका फॉर्मेशन 1946 के अंदर हुआ और इसका हेडक्वार्टर जो है लंदन के अंदर प्रेजेंट है। फिर अपने इसी के अंदर बात करते हैं जो सेकंड सबसे महंगी सिटी है वो पेरिस रही है और थर्ड पोजीशन पे जो ज्यूरिख है स्विट्ज़रलैंड की सिटी वो इसके अंदर रही है। इस तरह से यदि अपने नेक्स्ट बात करते हैं लंदन के बारे में, सो अभी 2021 के अंदर सबसे ज़्यादा अच्छा शहर जो है वो लंदन को इसका वर्ल्ड टाइटल मिला है। फिर बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अभी हाल ही में किस संस्था के द्वारा Copernicus Sentinel six Michale Frecili satellite को लॉन्च किया गया है? सो इसका आंसर होगा option D both B and C, NASA and E S A के द्वारा बेसिकली ये, ये जो सैटेलाइट है उसको लॉन्च किया गया है। ये जो सैटेलाइट है basically space X Falcon nine rocket के द्वारा लॉन्च किया गया है और इसका मुख्य उद्देश्य बेसिकली जो भी अपने ओसेन्स है, ओशन के अंदर इसका जो वाटर का लेवल है वो कितना इंक्रीज हो रहा है उसको मॉनिटर करने के लिए ये सैटेलाइट को लॉन्च किए गए हैं। फिर यहाँ पर अपने बात की गई है नासा के बारे में, सो एन ए एस ए का full form national aeronautic space administration है। इसी तरह से अपने बात करते हैं ई एस ए का, तो यूरोपियन स्पेस एजेंसी है। और अपने बात करते हैं सी एन एस ए के बारे में, so China national space administration है। और इसके द्वारा भी हाल ही में जो अपना चंद्रमा है, चंद्रमा के ऊपर एक स्पेस के अंदर एक रॉकेट भेजा गया है जिसके जो अपना मून है उसके ऊपर, इसके लिए जो कि वहाँ की जो भी अपने पास मिट्टी है उसको वापस यहाँ पर नमूने के रूप में लाने का काम करेगा। फिर अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल द्वारा ऑनलाइन गेम्स को प्रतिबंधित किया गया है? सो इसका राइट आंसर होगा तमिलनाडु के जो राज्यपाल है बनवारी लाल जी पुरोहित, उनके द्वारा जो भी ऑनलाइन गेम्स हैं उनको प्रतिबंधित किया गया है। इसके द्वारा आप जो भी फैंसी क्रिकेट गेम है या फिर फैंसी क्रिकेट है या फिर जैसे अपने पबजी हुआ है, फौजी हुआ, ये कुछ गेम्स है जिनको यहाँ पर प्रतिबंधित किया है और इसके लिए उन्होंने बेसिकली यहाँ की विधानसभा के अंदर एक प्रस्ताव भी पारित किया है। फिर अपने बात करते हैं यदि कोई भी पर्सन ऐसा करता हुआ पाया जाता है तो उसके ऊपर फाइव थाउजेंड रुपीज़ का जुर्माना लगेगा या फिर उसको सिक्स मंथ की जेल भी हो सकती है। फिर बाकी के ऑप्शन है यदि उनकी बात करते हैं, जैसे कि कल्याण सिंह की बात करते हैं तो ये राजस्थान के राज्यपाल हैं। जगदीप धनखड़ की बात करते हैं तो ये अपने वेस्ट बंगाल के राज्यपाल है और आनंदीबेन पटेल जो कि मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की अभी राज्यपाल बनी हुई है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। टेनिस का निट्टो एटीपी फाइनल टूर्नामेंट अभी हाल ही में किसने जीता? सो इसका राइट आंसर होगा डेनियल मेदवेदेव के द्वारा ये पुरस्कार जीता गया है, जो कि रशिया के रहने वाले हैं और इन्होंने थोड़े समय, कुछ समय पहले ही पेरिस टेनिस टूर्नामेंट का खिताब भी जीता था। अब इन्होंने डोमिनिक थीम जो कि ऑस्ट्रियन प्लेयर है उनको हराया था। और फिर अपने बाकी के ऑप्शन हैं उनकी बात करते हैं, जैसे नोवाक जोकोविक की बात करते हैं तो उन्होंने जो अपना टेनिस के अंदर लास्ट ईयर के अंदर फर्स्ट पोजीशन पे रहने का जो रिकॉर्ड है सिक्स टाइम इन्होंने उठाया, ये जो प्राइज़ या फिर अवार्ड है ये इन्होंने जीता है। और इसी तरह से जो अपने सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है 2020 का, वो भी इन्होंने जीता था। राफेल नडाल की बात करते हैं तो इन्होंने फ्रेंच ओपन जो है 2020 का वो जीता। फिर अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, भारत का पहला मोस गार्डन किस राज्य में खुलेगा? सो इसका राइट आंसर होगा उत्तराखंड के नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के अंदर कैंपस स्कीम के तहत बेसिकली ये मॉस गार्डन ओपन होगा। अब यदि अपने बात करते हैं मॉस की, सो मॉस जो होता है बेसिकली अपने स्मॉल स्मॉल जो ग्रीनरीज होती है जिसकी आ, जो रूट्स होती है वो बहुत ही कम होती है और इनके ऊपर ये जो ग्रीनरी है बेसिकली अपने विदाउट फ्लावर की होती है।
इसी को अपने क्या कहते हैं, मॉस कहते हैं। फिर अपने बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शंस हैं उनकी, जैसे महाराष्ट्र की यदि अपने बात करते हैं तो महाराष्ट्र के अंदर जो लोनार लेक है उसको बेसिकली अभी रामसर साइट के अंदर शामिल किया गया है। इसी तरह से उत्तर प्रदेश की जो खैतमल लेक है उसको भी इसके अंदर शामिल किया गया है और बिहार की जो कबारातल लेक है उसको भी इसके अंदर शामिल किया गया है। और इसी तरह से जो उत्तराखंड है उसकी भी एक आसन कंजर्वेशन जो है यहाँ का उसको भी रामसर साइट के अंदर शामिल अभी किया गया है। अभी प्रेजेंट टाइम में इंडिया के अंदर 41 साइट्स प्रेजेंट है जो कि रामसर साइट्स है। अब यदि मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि जो महाराष्ट्र के अंदर जो लोनार्क लेक प्रेजेंट है उसका जो वाटर है उसका कलर पिंक कलर का हो जाता है कुछ समय के लिए। सो ये जो पिंक कलर होता है वो किस वजह से होता है उसका आंसर मुझे आप लोग कमेंट्स के अंदर देंगे। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, हाल ही में किसे लाल बहादुर शास्त्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है? सो इसका राइट आंसर होगा सुधा मूर्ति, जो कि इन्फोसिस की को फाउंडर है, उनको बेसिकली इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और कुछ समय पहले अगस्त के अंदर ही उनको ग्रामोदय अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। उनको ये अवार्ड जो है हमारे देश के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी है उनके द्वारा बेसिकली ये अवार्ड प्रोवाइड करवाया गया है। फिर बाकी के जो ऑप्शन हैं उनकी बात करते हैं, जैसे वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, इसको अभी साहित्य अपने शांति का नोबेल पुरस्कार मिला है इस बार का। और इसी तरह से मार्की लुकास की बात करते हैं तो इनको इंटरनेशनल मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और डगलस जो स्टुअर्ट है इनको मैन बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया है। सो ये था आज का वीडियो। और फिर नेक्स्ट अपने बात करते हैं लास्ट वीडियोज़ के रिवीजन की। सुगी बेन नोबेल के लिए द बुकर प्राइज 2020 से डगलस स्टुअर्ट को सम्मानित किया गया है। अभी हाल ही में मेघालय की जो सरकार है या मेघालय राज्य है उसने विश्व बैंक के साथ और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ राज्य में परिवहन क्षेत्र में सुधार और आधुनिकीकरण के लिए एक समझौता किया। इसी तरह से अंतर संसदीय संघ जिनेवा के बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में जीसी मुर्मू जी को चयन किया गया है। ट्रेस ब्राइबरी रिस्क मैट्रिक्स 2020 में भारत की सेवेंटी सेवन्थ रैंक रही है और लास्ट ईयर सेवेंटी एट्थ पोजीशन पे रहा था। इसी तरह से वात्यायन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड्स की बात करते हैं तो रमेश पोखरियाल को सम्मानित किया जाएगा। अफ्रीका औद्योगिकी दिवस जो है बेसिकली ट्वेंटी नवंबर को मनाया गया। और लोकतंत्र के स्वर और the Republican ethic volume third की ये जो पुस्तकें हैं इनका अनावरण राजनाथ सिंह जी के द्वारा किया गया और इनका ई विमोचन जो है बेसिकली प्रकाश जावड़ेकर के द्वारा किया गया है। फिर बात करते हैं 243 शहरों में सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंज हरदीप सिंह पुरी जी के द्वारा स्टार्ट किया गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एडलगिन हुरुन इंडिया परोपकारी लिस्ट 2020 में जो टॉप पोजीशन पे रहे हैं वो हमारे अजीज़ प्रेम जी रहे हैं। इसी तरह से अपने उड़ीसा सरकार के द्वारा आंगनवाड़ी चार्ट में मछली के पोषण, मछली से बने उत्पाद या फिर उसके जो रिलेटेड प्रोडक्ट है उनको डाइट चार्ट के अंदर शामिल किया गया है। चाइना के द्वारा भी हाल ही में सिक्स जी संचार ग्रह परीक्षण का पहला उपग्रह सैटेलाइट लॉन्च किया गया है। और वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की पहली ब्रिक्स की जो मीटिंग है उसको निर्मला सीतारमण जी के द्वारा अटेंड किया गया था। राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो है इलेवेंथ नवंबर को मनाया गया। और हम आ, कौन सा देश जो है अपने जो बी एम आई जो सूचकांक है उसके अंदर टॉप पे रहा है, सो नीदरलैंड इस पे टॉप पे रहा था। Smart hub merchant solution 3.0 जो है अभी H D F C bank के द्वारा स्टार्ट किया गया। और मुँह बंद रखो अभियान साइबर फ्रॉड को रोकने के लिए भी H D F C bank के द्वारा स्टार्ट किया गया है। बुस्कियाँ शीर्षक जो एक पुस्तक आई थी उसके जो एडिटर है वो यशवंत व्यास जी है। सो ये था आज का वीडियो। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं current GK with revision, channel को सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बेल आइकन दिया है उसको भी आप प्रेस कीजिए। जैसे ही आप इसको प्रेस करते हैं तो मेरे द्वारा दी गई हर इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। At the last, thanks for watching, thank you, thank you so much.